आप सभी को ramo का नमस्कार। algebra के इस लेसन में आपका हार्दिक स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं और क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। देखिए जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है अभी, ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि अगर x ज़ीरो नहीं है, y ज़ीरो नहीं, z ज़ीरो नहीं है, तो जो ये रिलेशन है एक्स वाई जेड में वो क्या होगा? बहुत ही सिंपल है। अगर आप x को, y को और z को बराबर कर दो, बराबर करने से क्या होगा? Let's say they are equal to a, ये सब लेफ्ट हैंड साइड बन जाएगा थ्री अपॉन ए स्क्वायर और राइट साइड भी बन जाएगा three upon a square. So x y z क्या होंगे, आपस में बराबर होंगे। डी ऑप्शन करेक्ट है, सिंपल क्वेश्चन है। यहाँ पूछ रहा है आपसे अल्फा बीटा अगर इस इक्वेशन के रूट्स हैं तो one upon alpha plus one upon beta minus alpha beta क्या होगा? सो सिंपल है, यहाँ पर आप अल्फा बीटा नीचे ले लो और ये alpha plus beta minus alpha beta का होल स्क्वायर बन गया। अल्फा बीटा की वैल्यू यहाँ दिख रही है आपको माइनस फोर, तो अल्फा बीटा यहाँ माइनस फोर का स्क्वायर बनेगा अपॉन माइनस फोर और ये माइनस हो गया, साथ ही अल्फा प्लस बीटा कितना हो गया आपका, वन हो गया। अल्फा प्लस बीटा क्या हो गया, वन हो गया। So one minus sixteen upon minus four, तो ये आपका बन रहा है, जो वैल्यू बन रहा है वो बन रहा है minus fifteen upon minus four, that is fifteen upon four. So simple है, कुछ भी था नहीं इस क्वेश्चन में, बहुत आसान सवाल था ये। देखिए क्वेश्चन कर रहा है आपसे कि ए प्लस बी वन है, सी प्लस डी वन है, ए माइनस बी आपका डी अपॉन सी है, तो आपको बताना है C square minus D square की वैल्यू क्या होगी। यहाँ ध्यान से देखिए, C square minus D square जो होगा आपका, ये होगा C minus D into C plus D, और आपको पता है कि यहाँ सी प्लस डी की वैल्यू कितनी है, वन है। अगर सी प्लस डी मेरा वन के बराबर है तो ये वैल्यू आपकी सी माइनस डी के बराबर होगी, यानी C square minus D square जो होगा that will be equal to C minus D. अब मुझे कुछ भी करके सी माइनस डी निकालना पड़ेगा। आप अगर यहाँ पर इसको ध्यान से देखते हैं, जो वैल्यू आपको दी हुई है A minus B is equal to D upon C दी हुई है, अगर मैं इसमें कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो लगा दूं तो देखो ये है क्या, A minus B upon one, और क्या आप वन को ए प्लस बी बोल सकते हो, क्योंकि यहाँ पर आपको वैल्यू दी हुई है वन के बराबर, ए प्लस बी वन है ना, तो मैंने वन को ए प्लस बी लिख दिया। अब अगर कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो आप लगाओगे तो यहाँ आपको मिल जाएगा ए अपॉन बी, यहाँ आपको मिलेगा ए अपॉन बी, देखो ऊपर जोड़ेंगे नीचे माइनस करेंगे, और यहाँ आपको मिलेगा C plus D upon C minus D. ये आपको बहुत इत्मीनान से और ध्यान से देखना है कि ये वैल्यू आपको मिलने वाली है अगर हम इसको कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो लगाते हैं तो। अब आप मुझे बताओ कि सी प्लस डी की वैल्यू क्या है, वन है, तो अगर सी प्लस डी की वैल्यू वन है तो सी माइनस डी की वैल्यू क्या हो गई, ये हो गई आपकी बी अपॉन ए, ऑप्शन कितना हो गया बी। तो ये बिल्कुल आसान तरीका है, ईजिली आपका आंसर निकल रहा है, कुछ भी मुश्किल नहीं है। जो भी पूछा इन्होंने C square minus D square, मैंने बता दिया क्या है, B upon A. But this is not the only way. आपको ये चीज़ें मान लें दिमाग में एग्जाम में ना आए तो कैसे करेंगे मैं बताता हूँ। आप बताओ अगर सी प्लस डी आपका वन के बराबर है, अगर आपका सी प्लस डी वन के बराबर है, सी प्लस डी अगर वन के बराबर है और साथ ही साथ आपको ए माइनस बी क्या दिया हुआ है, डी अपॉन सी के बराबर दिया हुआ है, ए प्लस बी कितना दिया हुआ है, वन के बराबर दिया हुआ है। मैं आपसे एक बात पूछ रहा हूँ कि यहाँ कहीं ऐसा बोला गया है कि आपका सी डी के बराबर नहीं हो सकता है, ये एक्सप्रेशन सेटिस्फाई होने चाहिए, सी डी के बराबर भी हो जाए तो क्या हार्म है। तो आपने कहा कि मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि मेरा सी डी के बराबर है, अगर सी डी के बराबर हुआ तो ये क्या हो जाएगा, डी अपॉन सी, ये वन हो जाएगा।
अब आपसे पूछ रहा हूँ कि अगर सी और डी आपस में बराबर हो गए, सी और डी अगर आपस में बराबर आपने मान लिए हैं तो सब कुछ छोड़ दो, C square minus D square क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए कि नहीं? यस, क्योंकि सी और डी हमने बराबर मान लिए। अब C by C square minus D square अगर जीरो आना चाहिए तो मेरा आंसर जीरो होना चाहिए। सी नहीं हो सकता, डी नहीं हो सकता, क्योंकि ये वन वन दिया हुआ है, वन और माइनस वन है शायद, यस, ये दोनों तो हो नहीं सकते। रही बात बी अपॉन ए और ए अपॉन बी की, देखते हैं इसमें क्या करेक्ट है। अगर आपने सी को डी माना है, सी को डी के बराबर माना है, तो ए माइनस बी और ए प्लस बी दोनों अगर वन है तो बी कितना हो गया, जीरो हो गया। बी अगर जीरो हो गया तो देखिए किस ऑप्शन में बी जीरो रखने पे जीरो आ रहा है, क्योंकि मुझे आंसर चाहिए zero. C square minus D square क्या चाहिए, जीरो। तो किस ऑप्शन में बी को जीरो रखने पे जीरो आ रहा है, वो ऑप्शन है बी, क्योंकि वहाँ बी को जीरो रखने से जीरो हो जा रहा है। That's why this is correct. ये सब कुछ भी ना करोगे तो भी आंसर आ जाएगा, जस्ट बी अलर्ट कि ये सब करना है आपको। अब देखिए क्वेश्चन करा कि find the value of x जिसके लिए ये एक्सप्रेशन की वैल्यू ग्रेटेस्ट हो। ग्रेटेस्ट वैल्यू आपको निकालनी है। आपको पता भी है कि एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट नेगेटिव है तो ये पैराबोला ऐसा होगा, ऐसा होगा तो एक मैक्सिमम वैल्यू होगी। वो मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, आपको क्या निकालना है, minus D upon four A. Minus D upon four A, discriminant निकालो, डी क्या होता है, B square which is nine minus four A C, so four into two into four हो जाएगा ये, क्योंकि ये माइनस है इसलिए ये अल्टीमेटली प्लस हो जाएगा। तो कितना हो गया ये थर्टी टू और नाइन, थर्टी टू और नाइन कितना है फोर्टी वन, तो डी की वैल्यू कितनी आ गई minus forty one upon four into minus four, four into minus four will be forty one upon sixteen. Forty one upon sixteen कौन सा आंसर दे रहा है आपका, ऑप्शन हो जाएगा डी। देखिए यहाँ भी एक चीज़ अगर आप ध्यान से देखते तो आप ऑप्शंस को एलिमिनेट कर पाते। आपको अगर जैसे ही दिखा कि B square minus four A C positive है, दिख ही रहा है, बी स्क्वायर तो नाइन हो गया, माइनस फोर ए सी करोगे तो एक ए नेगेटिव अगर है तो ये पॉजिटिव हो गया, B square minus four A C ने डिस्क्रिमिनेंट अगर पॉजिटिव है तो रूट्स क्या है, रियल है। जब भी रूट्स रियल होते हैं तो पैराबोला पॉजिटिव से शुरू करेगा तभी ये कट करेगा दो पॉइंट पे। इसका मतलब क्या है कि मेरा जो मैक्स वैल्यू है ना वो पॉजिटिव आने वाला है। मैक्स पॉजिटिव दो ही ऑप्शन में दिया हुआ था, ये और ये, तो इन्हीं में से कुछ सही होगा। मेरा कहने का मतलब ये है कि एटलीस्ट आप आइडिया लगा सकते हो कि इन्हीं दोनों में से कुछ ना कुछ आपका आंसर आने वाला है, ठीक है। तो that will be easy for you to identify कि इसमें आपको कोई तकलीफ होनी भी नहीं चाहिए, because case इतना मुश्किल नहीं है, केस बहुत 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 आसान है, ठीक है, आसानी से हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन आपको दिया कि x plus y plus z आपका ट्वेंटी टू है, x y plus y z plus z x thirty five है, तो आपको इसकी वैल्यू बतानी है एक्स माइनस वाई का whole square plus y minus z का whole square plus z minus x का होल स्क्वायर। तो आपको देखो जो भी टर्म दिया हुआ है आपको पता है ये क्या फॉर्मूला लगेगा यहाँ पर। इस तरह के क्वेश्चंस काफ़ी पॉपुलर हैं। वही x cube plus y cube plus z cube है ना, क्या ऐसा फॉर्मूला लगाओगे आप यहाँ पर? नहीं, ये क्यूब के फॉर्मूले की इसमें ज़रूरत कहाँ से पड़ेगी आपको? आपको जो निकालना है देखो ध्यान से, वो निकालना है x माइनस वाई का whole square plus y minus z का whole square plus z minus x का होल स्क्वायर। ये तो सिंपली आपको क्या दे देगा, अगर आप राइट हैंड साइड में जाते हो तो राइट हैंड साइड में आपको क्या देने वाला है, ये ये आपको दे देगा twice of x square plus y square plus z square देगा।
और साथ ही साथ ये जो two x y two y z है सब दो दो बार मिलेंगे, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ minus x y minus y z minus z x. क्या इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है कि twice of x plus y plus z का whole square minus three times x y plus y z plus z x. क्या ऐसा आप पहली बार देख रहे हो? बिल्कुल भी नहीं, ऐसा देख चुके हो आप। जो एक्स क्यूब वाले एक्सप्रेशंस होते हैं उसमें ही ऐसा देख चुके हैं, ठीक है, कि इस तरह से कन्वर्ट कर सकते हैं उसको। बस कुछ नहीं करना है आपको, आंसर लगा देना है इस वैल्यूज़ को रख के। अब देखो यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना, आंसर आ चुका है। अगर आप ये चीज़ आइडेंटिफाई कर पाए कि ये ट्वाइस ऑफ समथिंग है, ट्वाइस ऑफ समथिंग हमेशा इवन नंबर होता है और एक ही ऑप्शन इवन दिया है वो सही होगा ही होगा। फिर भी अगर आपको शंका है तो आप सॉल्व करो। Two into x plus y plus z का होल स्क्वायर आपको दे देगा four eighty four minus thrice of overall value thirty five, तो ये हो गया twice of four eighty four minus one zero five. तो ये वैल्यू कितनी हो गई आपकी, आप खुद देखो यहाँ पर, ये हो गई आपकी सिंपली, अगर इसको आप माइनस करते हो तो this will give you three seventy nine and double of three seventy nine is how much, seven fifty eight. But वही मैं कह रहा हूँ कि आप इतना टाइम इस सवाल में नहीं देंगे। आपने जैसे देखा कि ये ट्वाइस ऑफ समथिंग आने वाला है, ट्वाइस ऑफ समथिंग मतलब इवन नंबर, इवन नंबर मतलब ओनली सी ऑप्शन, क्योंकि पहला भी ऑड है, दूसरा भी ऑड है और लास्ट वाला भी ऑड है, तो it will be simply C option. अब देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे कि x माइनस वन और x प्लस थ्री जो है वो एक इक्वेशन आपको दी है x square plus k one x plus k two, इसके फैक्टर्स हैं, तो हमें बताना है के वन के टू की वैल्यू क्या है। अगर इसके फैक्टर हैं तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि x माइनस वन और x minus three, x minus one और x माइनस थ्री के बराबर होगा ये, क्यों? क्योंकि एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट वन ही रखना है हमें, तो x minus one into x plus three, अगर इसके ये दोनों फैक्टर्स हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में दो ही फैक्टर निकाल सकते हो आप, ऐसे बनेगा। इसका परफेक्ट स्क्वायर करोगे तो आपको मिलेगा एक्स स्क्वायर, और देखना ध्यान से, ये एक्स स्क्वायर हो गया, ये थ्री एक्स देगा, ये माइनस एक्स देगा, तो ये बनाएगा आपका टू एक्स, ये बना माइनस थ्री। कंपेयर कर लो, के वन की वैल्यू कितनी आ गई टू, के वन की वैल्यू कितनी आ गई टू, के टू की वैल्यू कितनी आ गई minus three. So k one is two, k two is minus three. एक तरीका, मैं और तरीके बता रहा हूँ। जब भी आपको ये दिखा कि ये इस पर्टिकुलर क्वाड्रेटिक इक्वेशन का फैक्टर है, तो यहाँ से आपको रूट्स मिल जाएंगे x is equal to one और x is equal to minus three. अगर ये दोनों रूट्स हैं तो मेरा एक सवाल है आपसे कि इसका सम ऑफ रूट्स क्या है। आप कहोगे सम ऑफ रूट्स जो है that is equal to minus k one, और माइनस के वन यहाँ से किसके बराबर हो जाएगा माइनस टू के। के वन की वैल्यू कितनी आ गई टू। फिर मैं कहूँगा what is product of roots, तो आप कहोगे प्रोडक्ट ऑफ रूट की बात करेंगे तो प्रोडक्ट ऑफ रूट कितना होगा आपका, जो प्रोडक्ट ऑफ रूट होगा ये वैल्यू क्या है आपकी के टू हो जाएगी। प्रोडक्ट ऑफ रूट कहोगे तो के टू हो गया, के टू किसके बराबर होगा माइनस थ्री के। तो ऐसे भी आप सोच सकते थे के वन मेरा टू होगा और के टू मेरा माइनस थ्री होगा। That's how you can get the answer without any problem.
अब ये क्वेश्चन कह रहा है कि आपसे वैल्यू बताओ पी की, जिसके लिए इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के इक्वल रूट्स हों, बराबर रूट चाहिए आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन के। तो देखिए इक्वल रूट कब होते हैं, जब आपका b square minus four a c zero के बराबर होता है। तो आप कहोगे यहाँ पर हम इसको ब्रेक करेंगे, पहले कहेंगे एक्स स्क्वायर है प्लस एक्स का कॉफिशिएंट क्या है यहाँ पर फोर पी है, तो एक्स का कॉफिशिएंट फोर पी हो गया, बाकी जो बचा आपका वो बचा p square minus p plus two. ये इस तरह से क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गई। अब मैं कहूँगा डिस्क्रिमिनेंट जीरो होना चाहिए, डिस्क्रिमिनेंट जीरो होना चाहिए तो यहाँ से उठाऊंगा तो ये बनेगा फोर पी का whole square b square plus और minus, that is minus four into a is one, और सी देखना ध्यान से यहाँ पर क्या है p square minus p plus two. ये वैल्यू आपकी शून्य के बराबर हो गई, तो आप कहोगे सिक्सटीन पी स्क्वायर माइनस ये आपका हो जाएगा four p square plus four p minus eight equals to zero. तो ये वैल्यू आप सॉल्व कर सकते हो, ये आपका आ गया twelve times p square plus four p minus eight equal to zero. Now चार से डिवाइड कर लो तो बनेगा three p square plus p minus two equal to zero. अब काम क्या है, इसको आपको सिर्फ और सिर्फ करना है फैक्टराइज। अगर आपने इसको फैक्टराइज कर लिया तो आपका आंसर आ गया। तो एक रूट तो देखिए इसका साफ साफ मुझे दिख रहा है माइनस वन, यहाँ से देखो ना माइनस वन रखो जीरो बन रहा है, थ्री माइनस थ्री बनेगा जीरो, तो बस पहला करेक्ट हो गया क्योंकि पहले ऑप्शन में ही माइनस वन है, बाकी सब में तो वन है। टू बाई थ्री भी सेटिस्फाई करेगा, आप इसको चाहो तो फैक्टराइज करके भी देख सकते हो। थ्री और टू सिक्स है तो थ्री पी बनेगा ना plus three p minus p, तो आपका जो ये वैल्यू बनेगा ये कुछ ऐसा बन जाएगा, आप देख सकते हो थ्री पी माइनस वन एक जगह बन जाएगा, राइट। थ्री पी जब कॉमन लोगे आप तो अंदर ब्रैकेट में क्या बचेगा, पी प्लस वन बचेगा, और यहाँ से आपका three p minus two p है ना, तो ये थ्री पी माइनस टू हो जाएगा ऐसे करके। पी की वैल्यू आपकी आ जाएगी टू बाई थ्री और पी की वैल्यू आ गई माइनस वन। सॉल्व कर लो क्वाड्रेटिक तो भी आ जाएगा, सिंपल है, कुछ भी मुश्किल इसमें नहीं है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन आपको दिया है कि a plus one by a अगर आपका थ्री के बराबर है तो a cube plus one by a cube क्या होगा। तो ये तो देखिए बहुत ही आसान सा सवाल है। क्या आंसर होगा आपका, ज़ीरो या माइनस टू या प्लस टू what ever. आप कहोगे देखो a plus one by a का होल स्क्वायर अगर थ्री है तो मैं कह सकता हूँ a plus one by a क्या हो गया आपका, प्लस माइनस रूट थ्री हो गया। और आपको पता है कि जब भी ऐसा होता है तो जो आपका ए की पावर सिक्स होता है वो माइनस वन होता है। ए की पावर सिक्स अगर माइनस वन हो गया तो आप कह सकते हो ए की power six plus one zero होगा। ए क्यूब से डिवाइड कर दो तो a cube plus one upon a cube क्या होगा आपका, जीरो होगा। ऑप्शन क्या है, D. That's very very simple question. आप ऐसे भी देख सकते हैं कि यहाँ पर अगर मैं कॉमन लूँगा तो ए की पावर सिक्स प्लस वन बराबर ए क्यूब बनेगा आपका, राइट।
मतलब इसी फॉर्मेट में आप चाहो तो इससे सॉल्व कर लो, बात वही बनेगी कि आपका ए की पावर सिक्स माइनस वन ही आने वाला है, तो अल्टीमेटली जीरो ही बन जाएगा, ठीक है। देखो एक्स प्लस वाई अगर आपका टू जेड के बराबर है तो we can say that y is equal to two z minus x, ठीक है, कह सकते हैं। यहाँ पर रख दो वाई की value two z minus x, two z minus x upon, यहाँ टू जेड माइनस एक्स रखेंगे तो ये बनेगा जेड माइनस एक्स, ये हो जाएगा minus x upon x z minus x, x minus z को जेड माइनस एक्स लिख दिया। जेड माइनस एक्स अगर निकालते हो तो ऊपर बन जाएगा twice of z minus x और ये कैंसिल हो जाएगा, आपकी वैल्यू कितनी आ गई टू। तो एक तरीका ये हुआ, एक तरीका आप ये लगा सकते हो कि इसमें वैल्यू उठा के रख दो। आप कहोगे एक्स मान लेते हैं वन वन, तो जेड कितना हो गया वन, एक्स वाई जेड सब कितना हो गया वन वन वन, पर क्या ऐसी वैल्यू मान सकते हो? नहीं, डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा। तो मुझे वैल्यू कैसे लेनी पड़ेगी? वैल्यू आप ऐसे सोच सकते हो कि टू टू टू, फिर गड़बड़ हो जाएगा, नहीं चलेगा। आपको वैल्यूज डिफरेंट एज्यूम करनी पड़ेंगी। जैसे मैंने कहा ये वन ले लो, ये थ्री ले लो, थ्री और वन कितना हो गया फोर हो गया, और थ्री और वन अगर आपका फोर हो गया तो ये वैल्यू टू हो जाएगी, जेड टू हो जाएगी। ये वैल्यू रखो आप, तो एक्स की वैल्यू आपने कहा कि मैंने रखा one upon x minus z कितना हो गया माइनस वन, तो ये वन अपॉन माइनस वन बनेगा, plus y upon y minus z है तो वाई की वैल्यू आपकी थ्री है और वाई माइनस जेड कितना है आपका वन है, सो थ्री माइनस वन कितना हो गया आपका टू हो गया। ऐसे भी आंसर निकल सकता है, सिंपल है। अब देखिए ये क्वेश्चन मान लिया आपको सॉल्व करना है, मैं आपको सॉल्व करके तो नहीं दिखाऊंगा क्योंकि वो तो आप कर ही सकते हो, एक्स से डिवाइड करोगे x plus one by x की वैल्यू निकाल सकते हो, वो निकल जाएगा, आंसर आ जाएगा। पर मैं आपको बता रहा हूँ कि देखो अगर ऑप्शन सारे इंटीजर में लिखे हैं और आपको x cube plus one by x cube निकालना है, जो आपको पता है a cube minus three a होता है, तो एक क्यूब से थोड़ा कम होता है। तो देखो जरा कोई भी नंबर क्यूब, ये तो पूरा क्यूब ही है, ये तो नहीं होगा, क्यूब से थोड़ा कम देख रहा हूँ मैं। तो जैसे एक नंबर है, अगर फोर का क्यूब बोलूँ तो ये क्यूब से ज़्यादा है, राइट, फोर क्यूब से ज़्यादा है, और जो फाइव का क्यूब है वन ट्वेंटी फाइव उससे काफ़ी कम है। तो we can think of few number, जैसे एक सौ दस है, आप देखो जरा ध्यान से, अगर ये फाइव का क्यूब इमेजिन करूँ तो क्या five cube minus three into five बन रहा है? आपको यस बन रहा है, तो यही करेक्ट आंसर हो गया क्योंकि ये सेटिस्फाई कर रहा है, बाकी कोई भी ये सेटिस्फाई नहीं करेगा। यहाँ पर आप कहोगे ये फाइव क्यूब है तो फाइव क्यूब माइनस वन है, जबकि आपका पता है आपको कि a cube minus three a मिलना चाहिए। So that is how you can directly mark the answer without going through the process. कोई प्रोसेस फॉलो नहीं करो, आंसर लगा दो आप। ये देखिए कि कौन सा नंबर इस फॉर्मेट में है। तो that is how you can do question smartly. देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि के की ऐसी वैल्यू बताओ जिससे क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसका जो सम ऑफ स्क्वायर्स हो रूट के वो फोर्टी हो। तो आप पहले देखो सम ऑफ रूट्स क्या है, that is equal to eight, product of root क्या है आपका, that is equal to k. अब sum of squares of root यानी alpha square plus beta square बोल रहा है, तो ये आपका होगा अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta होगा या नहीं होगा? यस। और ये वैल्यू आपको फोर्टी के बराबर दी है, तो आप कहोगे ये हो गया sixty four minus two k is equal to forty. Sixty four minus two k अगर फोर्टी के बराबर है तो what is two k? Two k is equal to twenty four, what is k? K is equal to twelve. आ रहा है, कौन सा ऑप्शन है? ए ऑप्शन। सिंपल है, कुछ भी मुश्किल नहीं था सवाल में, ठीक है।
देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि आपको एक्स वाई जेड दिया हुआ है, तो कह रहा है एक अलजेब्राइक एक्सप्रेशन है वो किसके बराबर होगा। आप पहले एक चीज़ बताओ कि इस एक्सप्रेशन को देख के क्या x plus y plus z zero है? यस। कुछ भी दिया है, a minus b, b minus c, c minus a, क्या x plus y plus z zero है? यस। अगर ऐसा होता है तो ये एक्सप्रेशन क्या होता है, x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, ये जीरो हो जाता है। ऑप्शन क्या हो गया बी, सिंपल एंड ईजी। देखिए यहाँ कह रहा है अल्फा और बीटा इस इक्वेशन के रूट्स हैं, तो एक एक्सप्रेशन इसकी वैल्यू बता दो, तो मैं आपको बताता हूँ कैसे आप करोगे। देखिए यहाँ पर पहले तो आपको इंटरेस्टिंगली क्या मिलने वाला है, प्रोडक्ट ऑफ रूट। तो देखो प्रोडक्ट ऑफ रूट आपका क्या है, प्रोडक्ट ऑफ रूट आपका यहाँ से मिलेगा alpha cube beta cube upon alpha square beta square, यानी अल्फा इंटू बीटा ही रहेगा। यानी प्रोडक्ट ऑफ रूट अगर यहाँ फोर है तो वहाँ भी फोर ही रहने वाला है। तो देखो कहाँ किस किस ऑप्शन में फोर है, आप कहोगे यहाँ फोर है, यहाँ फोर है, यहाँ फोर है, तो ये तो भाई साहब गए, इनकी कोई ज़रूरत नहीं है, राइट, नॉट रिक्वायर्ड, क्लियर। अब जरा इस इक्वेशन को आप ध्यान से देखो, और चूंकि मुझे पता है कि आपको जो रूट्स यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं x square minus two x plus four जो आपको दिख रहा है, मैं आपकी थोड़ी सी हेल्प करूंगा और आपके लिए चीज़ें थोड़ी सी आसान हो जाएंगी। इस एक्सप्रेशन को देख के, इस एक्सप्रेशन को आप ध्यान से देखो और देख के आपको ये थोड़ा पता चल रहा है क्या कि ये जो एक्सप्रेशन है ये हम ऐसे भी लिख सकते हैं x plus four by x is equal to two. क्या ऐसा लिखा जा सकता है? आप कहोगे यस लिखा जा सकता है कि x plus four by x is equal to two. क्या ये एक्सप्रेशन ऐसा लिखा जा सकता है x upon two plus two upon x is equal to one? आप कहोगे यस लिखा जा सकता है। और something plus one by something अगर वन होता है, अगर something plus one by something आपका वन होता है तो क्या आपको पता है कि समथिंग का जो क्यूब होता है, समथिंग का जो क्यूब होता है वो माइनस वन होता है, ये भी पता होना चाहिए। तो ये आपका एक्स क्यूब जो होगा that will be equal to minus eight, x cube आपका माइनस एट के बराबर हो जाएगा, राइट, ये ध्यान रखना। एक्स क्यूब क्या है? एक्स बेसिकली यहाँ पर डिफाइन कर रहा है आपका एक रूट कहूँगा मैं, इक्वेशन का रूट है जो यहाँ पर डिफाइन हो रहा है, और वो एक्स क्यूब की वैल्यू माइनस एट आपको दिख रही है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि कहीं भी आपको अल्फा क्यूब अगर दिखेगा तो वो माइनस एट होगा, कहीं भी आपको बीटा क्यूब दिखेगा तो वो भी आपका माइनस एट ही होगा। तो जब आप सम ऑफ रूट्स निकालने जाओगे, सम ऑफ रूट्स निकालने जाओगे तो देखो सम ऑफ रूट्स जल्दी कैसे निकलेगा। आप कहोगे ये हो गया alpha to the power five plus beta to the power five, right. या एक काम करते हैं, इसको सीधे देखो, अल्फा क्यूब को आप लिख दो माइनस एट, बीटा क्यूब हो जाएगा माइनस एट, तो माइनस एट बाहर आ जाएगा और आपके पास बचेगा one upon beta square plus one upon alpha square. अब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो नीचे आ जाएगा अल्फा इंटू बीटा का होल स्क्वायर जो कि बनेगा सिक्सटीन, और alpha square plus beta square ऊपर बनेगा जो कि होगा अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर जो कि होगा two square minus two alpha beta, तो ये हो गया टू फोर ज़ा एट।
अभी वैल्यू फोर माइनस एट कितना है, minus four, minus four into minus eight कितना हो गया, थर्टी टू अपॉन सिक्सटीन, ये वैल्यू कितनी आ गई, टू के बराबर आ गई। यानी सम ऑफ रूट्स आपका कितना आ गया, टू आ गया। तो आपका आंसर क्या हो गया फिर से, जो इक्वेशन थी वही इक्वेशन अभी भी है, कोई फ़र्क ही नहीं आया, राइट। आप खुद देखो सम ऑफ रूट्स मैंने क्या लिखा, one upon beta square plus one upon alpha square, जो कि आपका बना अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta, four minus eight minus four thirty, ये फाइनल वैल्यू टू आ गई। तो the answer is same equation you are getting again, जिसके रूट क्या है, alpha cube upon beta square plus beta cube upon alpha square. अब देखिए ये एक्सप्रेशन आपको दिया है कि x minus a into x minus b का प्रोडक्ट आपका वन है, a minus b plus five आपका ज़ीरो है। तो आपको बताना है कि ये जो एक्सप्रेशन आपके सामने है एक्स माइनस ए का whole cube minus one upon x minus a का होल क्यूब, ये आपका क्या होगा, right. That is what you need to figure out. तो देखिए एक चीज़ तो क्लियर है कि आंसर बी पे डिपेंडेंट नहीं है, जो आपका आंसर है that is not at all dependent on b. तो अगर आपका आंसर बी पे डिपेंडेंट नहीं है तो हम बी को ज़ीरो भी मान सकते हैं, कोई हार्म नहीं है उसमें। बी को ज़ीरो ले लिया, ए की वैल्यू फाइव आ गई, तो आप बी को ज़ीरो एज्यूम कर लो। बी अगर ज़ीरो एज्यूम कर लिया तो हमारा ए की वैल्यू कितनी होगी, फाइव हो गई, और ए फाइव नहीं सॉरी माइनस फाइव कहना चाहिए मुझे, तो ये माइनस ऑफ माइनस फाइव ये प्लस फाइव बना देगा, तो अल्टीमेटली इक्वेशन बनेगी x plus five into x equals to one. ये जब करोगे आप तो आपको मिलेगा x square plus five x minus one equal to zero. अब मैं कोशिश करूंगा इस इक्वेशन को इस फॉर्मेट में लिखने की, ए माइनस फाइव आ चुका है तो कुल मिला के मुझे ये कैलकुलेट करना है एक्स प्लस फाइव का whole cube minus one upon x plus five का होल क्यूब, राइट। जब मुझे ये कैलकुलेट करना है तो मैं कोशिश करूंगा कि इस एक्सप्रेशन को इस फॉर्मेट में व्यक्त कर पाऊँ, that is what my target is, right. तो उस फॉर्मेट में देखिए इस इक्वेशन को लिखने के लिए आप कहोगे कि आप x प्लस फाइव का एक्स प्लस फाइव का होल स्क्वायर यहाँ बनाइए। एक्स प्लस फाइव का अगर होल स्क्वायर बनाओगे तो आपको चाहिए x square plus ten x plus twenty five चाहिए। तो यहाँ फाइव एक्स ही था तो मैंने फाइव एक्स माइनस भी किया। मुझे ट्वेंटी फाइव चाहिए, ट्वेंटी फाइव अंदर है, मेरे पास तो बाहर वन ही था। अगर मेरे पास बाहर वन ही था और मैंने ट्वेंटी फाइव अंदर दिया है तो इसका मतलब मैंने ट्वेंटी सिक्स जोड़ा, राइट। या आप ऐसे करो ट्वेंटी फाइव अंदर जोड़ा तो ट्वेंटी फाइव घटाओ भी, तो ये माइनस ट्वेंटी सिक्स बनेगा, इक्वल्स टू ज़ीरो। आप जरा ध्यान से देखो ये एक्स प्लस फाइव है और ये वैल्यू मेरी क्या है, माइनस माइनस ये जो वैल्यू है आपके दिख रही है यहाँ पर फाइव एक्स, इसको बहुत ध्यान से आपको और इत्मीनान से आपको कहीं ना कहीं देखने की आवश्यकता है कि जो आपका एक्स प्लस फाइव का होल स्क्वायर यहाँ पर बना, एक्स प्लस फाइव का होल स्क्वायर यहाँ पर बना, और यहाँ पर अगर आप फाइव कॉमन लेते हो तो आपको यहाँ पर एक्स प्लस फाइव दिखना चाहिए और ये वैल्यू अल्टीमेटली वन के बराबर, मैंने वन को उधर ले लिया और जो ये ट्वेंटी फाइव है यहाँ जब मैंने डाला तो ये ऐसा टर्म बनता हुआ मुझे दिखा। अब यहाँ से मैं आपको बता सकता हूँ कि मेरा एक्स प्लस फाइव और minus one upon x plus five अगर मैं निकालता हूँ तो ये वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, ये वैल्यू आपकी फाइव के बराबर हो जाएगी। अगर ये वैल्यू आपकी फाइव के बराबर हो जाएगी तो अब मैं इस एक्सप्रेशन को कैलकुलेट करना चाहता हूँ कि मुझे x minus one by x पता है और मैं कैलकुलेट करना चाहता हूँ इस एक्सप्रेशन की वैल्यू, तो ये आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, five cube plus three into five. तो यहाँ पर ये वैल्यू कितनी हो गई आपकी one hundred and forty. One hundred and forty is this option, one forty. पता है आपको इतना कुछ जो आपने किया है, अगर मुझे सवाल एग्जाम में करना है तो मैं कुछ भी नहीं करूँगा, मैं सिर्फ ये एक्सप्रेशन देखूंगा और मुझे पता है कि यहाँ पर मेरा a cube plus three a का फॉर्मेट बनेगा। मैं देखूंगा कि किस ऑप्शन में ऐसा बन रहा है। ये तो ए क्यूब है, ये भी ए क्यूब है, किसी का क्यूब है, प्लस थ्री ए का फॉर्मेट नहीं है, पर यहाँ है five cube plus three into five, बिना कुछ किए हुए आंसर मार्क कर दो। तो ये एबिलिटी अपने अंदर लेके अगर आप आते हो तो क्वेश्चन में बहुत कुछ आप करोगे नहीं, आप सीधा आंसर लगाओगे, आसानी से हो जाएगा। देखिए ये कह रहा है कि आपसे कि माइनस फोर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन का रूट है और कह रहा है कि जो एक, uh, minus four is the root of the quadratic equation this and the quadratic equation this has equal roots, find the value of k. तो देखो दूसरी इक्वेशन के रूट्स अगर इक्वल हैं तो वहाँ b square minus four a c zero होगा। तो यहाँ के की वैल्यू निकालने के लिए मुझे पी का वैल्यू चाहिए। पी का वैल्यू कहाँ से मिलेगा? कह रहा है x square minus p x minus four का एक रूट क्या है, माइनस फोर है। तो अगर माइनस फोर इसका रूट है तो माइनस फोर पे ये जीरो हो जाना चाहिए। तो माइनस फोर यहाँ लिखा, प्लस फोर पी लिखा, प्लस माइनस फोर लिखा, ये जीरो हो गया। और फोर पी की वैल्यू कितनी है, सिक्सटीन माइनस फोर ट्वेल्व, यानी माइनस ट्वेल्व। पी की वैल्यू कितनी हो गई, माइनस थ्री। पी अगर माइनस थ्री यहाँ रखो, नाइन मिला, nine minus four k is equal to zero. K की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, नाइन अपॉन फोर। पहला ऑप्शन करेक्ट हो गया। अब देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि एक रूट इक्वेशन का जीरो है, और sorry one root of the equation is two and half time the other. तो एक रूट जो है दूसरे रूट का टू एंड हाफ टाइम्स है, यानी फाइव बाई टू टाइम्स है। मतलब कहूँ मैं अगर कि दो रूट्स जो हैं इसके अल्फा और बीटा, तो एक जो रूट है वो दूसरे रूट का ऐसा रेशियो है फाइव रेशियो टू। मान लेते हैं कि फाइव के और टू के रूट्स हो गए। ओके, तो ये पूछ रहा है कि भाई रिलेशनशिप क्या होगी। ओके, तो बहुत सिंपल है। देखिए आप कहोगे सम ऑफ रूट्स क्या हो जाएंगे, seven upon seven k minus b upon a. Product of root क्या हो जाएंगे यहाँ पर टेन के स्क्वायर, जो कि हो गया आपका सी अपॉन ए। के की वैल्यू यहाँ से निकालो आप, b upon seven a minus में रख दो यहाँ पर, तो ten into b square upon forty nine a square is equal to c upon a बनेगा। ए से ए कैंसिल हुआ और यहाँ से आपको बी स्क्वायर की वैल्यू मिलेगी, और बी स्क्वायर की वैल्यू आप देखो ध्यान से क्या आ रही है यहाँ पर, यार ये फोर्टी नाइन सी ए और यहाँ आ रहा है ten, ten b square upon forty nine c a, simple है। तो उम्मीद करता हूँ आपको इस लेसन में मज़ा आया होगा। Thank you, have a great time.